गाइस आज के इस वीडियो पर हम कुछ कमाल के मूविंग एवरेज इंडिकेटर्स को सीखने वाले हैं। वैसे मूविंग एवरेज इंडिकेटर्स काफ़ी सेम होते हैं, दिखने में भी सेम होते हैं और इनका काम भी बिल्कुल सिमिलर होता है। तो अभी तक ने मूविंग एवरेज एडेप्टिव यहाँ तक सीखा है और इसके अलावा अगर आपको इन सभी इंडिकेटर्स को भी सीखना है स्टेप बाय स्टेप तो चैनल पे आपको ऑल इंडिकेटर्स के नाम से एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहाँ पे क्लिक करके आप सभी इंडिकेटर्स को स्टेप बाय स्टेप सीख सकते हो। और आज इस वीडियो पर हम moving average channel, moving average double और moving average exponential इन तीनों इंडिकेटर्स को सीखने वाले हैं। इसके अलावा मूविंग एवरेज की अगर हम बात करें तो ये चारों मूविंग एवरेज बच जाते हैं, तो इन्हें हम आने वाली वीडियोज़ में सीखेंगे। ऐसा इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि मूविंग एवरेज का ये वाला जो मल्टीपल इंडिकेटर है वो देखो आप कैसा दिखाई देता है। तो ये देखने के बाद आपका दिमाग का पूरा दही हो जाएगा, तो दही ना हो आपका दिमाग का, इसीलिए हम इसे आने वाली वीडियोज़ में सीखेंगे क्योंकि मेरा भी दिमाग का दही हो जाएगा। चलिए मस्ती मजाक को साइड में रखते हैं और सबसे पहला जो हमारा आज का इंडिकेटर है मूविंग एवरेज चैनल, इसे अप्लाई करते हैं कुछ इस तरीके से ये दिखाई देता है। मैंने मूविंग एवरेज क्रॉसेस आपको बताए थे कि क्रॉस जब दिखता है तो बाय और सेल करना है, पर ये वाला थोड़ा सा अलग है। यहाँ पे मूविंग एवरेज का एक चैनल बन जाता है और ये जो चैनल है वो आपस में कभी भी क्रॉस नहीं करती है। तो मूविंग एवरेज का सिंपल सा फंडा तो आपको पता ही होगा। अभी तक अगर आप मुझे फॉलो कर रहे होगे तो मूविंग एवरेज के बारे में काफ़ी कुछ आप सीख भी चुके होंगे। तो मूविंग एवरेज का काम क्या होता है ये आपको पता बता देता हूँ मैं, ठीक है, अगर आपको नहीं पता है तो। तो जब भी प्राइस मूविंग एवरेज के ऊपर चल रही होती है तो वो अप ट्रेंड में होती है और प्राइस अगर मूविंग एवरेज के नीचे चल रही होती है तो वो डाउन ट्रेंड में होती है। ये सिंपल सा मतलब होता है। पहला काम तो यही होता है कि आप मूविंग एवरेज को देखकर प्राइस का या फिर किसी भी स्टॉक का ट्रेंड बता सकते हो कि ट्रेंड कौन सा चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या देखने को मिल रहा है, अब मैं आपको एग्जांपल दिखाने वाला हूँ और कैसे आपको इस इंडिकेटर को यूज़ करना है वो भी मैं आपको अभी बताऊँगा। तो वीडियो को अब यहाँ से बिल्कुल ध्यान से देखना, ठीक है। अब यहाँ पे आपको क्या दिखाई दे रहा है, ये दोनों लाइनों के ऊपर यहाँ पे प्राइस चल रही है। तो अब आपको क्या यहाँ पे पता चल रहा है, आपको पता चल रहा है कि यहाँ पे जो प्राइस है वो अप ट्रेंड में है। अप ट्रेंड में है यानी कि आपको यहाँ पे सेल नहीं करना है, चाहे कुछ भी हो जाए आपको यहाँ पे बाइंग करनी है। तो बाय आपको कैसे करना है यहाँ पे आप अब आप समझो। तो जब भी इस लाइन के ऊपर कोई बड़ी सी ग्रीन कैंडल आकर क्लोज कर देती है, यानी कि कोई सा भी एक कैंडल आकर इस ब्लू लाइन के ऊपर क्लोज करती है, तो यहाँ पे बाय सिग्नल जनरेट होता है। इसके साथ साथ आपको मल्टीपल इंडिकेटर्स को भी कंबाइन करना है, सिर्फ एक इंडिकेटर के भरोसे ट्रेड करोगे बिल्कुल आपका लॉस होगा, लिख के ले लो। और दुनिया में ऐसा कोई भी इंडिकेटर नहीं है जो आपको 100% एक्यूरेसी दे। और अगर आप मुझसे पूछोगे कि इस इंडिकेटर के साथ कौन सा इंडिकेटर कंबाइन किया जाए, तो मैं आपको एक बहुत ही ज़बरदस्त इंडिकेटर का नाम बताने वाला हूँ जिसका नाम है ए डी एक्स। आप इसे यूज़ कर सकते हो, इसके साथ कंबाइन कर सकते हो। अब ये वाला ट्रेंड कितना स्ट्रॉन्ग है वो आपको ए डी एक्स बताएगा, तो इसके साथ आप इसे यूज़ कर सकते हो, काफ़ी बढ़िया आपके लिए हो सकता है। तो यहाँ पे आपको एक सिग्नल मिला है बाय का। अब आप यहाँ पे बाय करते, तो बाय करने से पहले आपको कुछ चीज़ें और देखनी होती है, जैसे कि सिंपल प्राइस एक्शन तो आपको पता ही होगा, सपोर्ट रेजिस्टेंस, ठीक है, और इसके साथ साथ आपको ट्रेंड लाइन वगैरह भी बनाने आता होगा। तो यहाँ पे देखो एक यहाँ पे स्विंग का भी ब्रेकआउट हुआ है। तो ये देखो काफ़ी टाइम तक यहाँ पे मार्केट मार्केट इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि हम यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी की बात कर रहे हैं और वन मिनट का टाइम फ्रेम है और आप किसी भी इंडिकेटर को कोई सभी टाइम फ्रेम में यूज़ कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। तो मार्केट यहाँ पर आकर थोड़ा सा वेट करती है और यहाँ पे इस जोन का ब्रेकआउट हो जाता है और साथ में आपको यहाँ पे सिग्नल भी मिलता है। तो यहाँ पे आप बाय करोगे तो हंड्रेड परसेंट आपका प्रॉफिट होगा। आपको यहाँ पे स्टॉप लॉस क्या रखना है, स्टॉप लॉस आपको रखना है जो भी स्विंग रहेगा उसके लो का आपको एसएल रखना है। टारगेट कहाँ तक रहेगा, वही जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस। आपको यहाँ पे अगर ब्रेकआउट दिख रहा है तो ये आपका पहला टारगेट होगा जो कि यहाँ पे अचीव भी हुआ है। अब दूसरा टारगेट आपका ये होगा, ठीक है, ये भी आपका अचीव हुआ है। तो इस तरीके से आपको इस इंडिकेटर का यूज़ करके ट्रेडिंग करनी है अगर आप ऑप्शन में ट्रेड करते हो तो, और सेम इसी तरीके से आप स्टॉक के अंदर भी कर सकते हो। अब यहाँ पे मैंने वन मिनट का टाइम फ्रेम सेलेक्ट किया है, इसका मतलब खतरनाक स्कैल्पिंग की मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ। तो अगर आपको इंट्राडे वगैरह करना है तो उसमें आप पाँच या फिर पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम सेलेक्ट कर सकते हो। तो ये था बाय करने का ट्रेड, ठीक है। अब इसी का जस्ट अपोजिट होता है सेल करने का। सेल आपको कब करनी है, जब भी इस ऑरेंज वाले लाइन के नीचे आकर कोई रेड कैंडल क्लोज कर देती है तो यहाँ पे आपका एक सेल सिग्नल जनरेट होता है, जैसे कि ये वाला है आपका एक सेल सिग्नल। और इसके साथ साथ आपको चार्ट पैटर्न्स वगैरह भी देखनी है, जैसे कि यहाँ पे आपको एक डबल टॉप पैटर्न भी दिखाई दे रहा है, इसका ब्रेकआउट भी हुआ है, ठीक है। और यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ है तो ये तो आपका बाय पॉइंट हो गया, ठीक है। अब आपका स्टॉप लॉस क्या रहेगा, स्टॉप लॉस आपका ये होगा। अगर आपको यहाँ पे स्टॉप लॉस बहुत बड़ा लग रहा है तो आप इसे छोटा भी कर सकते हो, यही तो इस इंडिकेटर का फ़ायदा है। आप स्टॉप लॉस को कैसे छोटा कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पे आपका क्या हुआ, बाय हुआ, हाँ सॉरी यहाँ पे सेल का सिग्नल मिला है तो यहाँ पे आप सेल कर रहे हो, तो आपका स्टॉप लॉस क्या हो जाएगा, ये वाला जो ब्लू कलर का आपको लाइन दिखाई दे रहा है, अगर इसके ऊपर अगर कोई कैंडल क्लोज कर देती है तो सिंपल आपका स्टॉप लॉस हिट हो गया, आप वहाँ से चुपचाप निकल जाओ, नहीं तो फिर आपका लॉस होगा। तो चलिए ये ये रहा आपका एंट्री। अब आपका टारगेट क्या होगा, जो भी सपोर्ट और रेजिस्टेंस रहेगा वो आपका टारगेट होगा। जैसे कि यहाँ पे इस केस में ये वाला आपका एक टारगेट है और फर्स्ट टारगेट तो ये हो गया, ठीक है। सेकंड टारगेट आपका ये है। चलिए गाइस दो इंडिकेटर अभी और बाकी है, मैंने इसी में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगा दिया, करीब यहाँ पे सात मिनट हो चुका है मुझे। तो चलिए बाकी दोनों इंडिकेटर्स को मैं आपको बता देता हूँ। तो इसके बाद है moving average double, ये वाला आपको जो क्रॉस जैसा इंडिकेटर अभी हमने सीखा था प्रीवियस वीडियोस के अंदर, तो वैसा ही है। यहाँ पे भी सिंपल आपको क्रॉस दिखाई देता है तो आपको सेल करना है, यहाँ पे क्रॉस दिखाई देता है तो बाय करना है। अब यहाँ पे क्रॉस का सिग्नल कैसे आपको मिलेगा, जब भी ऑरेंज लाइन ब्लू लाइन को ऊपर से नीचे की तरफ क्रॉस करती है तो यहाँ पे सिंपली सेल सिग्नल जनरेट होता है। जब भी ऑरेंज लाइन ब्लू लाइन को नीचे से ऊपर की तरफ क्रॉस करता है तो यहाँ पे आपका बाय सिग्नल जनरेट होता है। लेकिन ये वाला जो क्रॉस वाला, ये आपको काफ़ी लेट सिग्नल देते हैं, जैसे कि मार्केट मूवमेंट कर चुकी होती है और आपको बाद में ये सिग्नल देता है, तो यहाँ पे आपको सिग्नल मिल रहा है, फिर भी यहाँ पे आपका प्रॉफिट बना है। जैसे कि यहाँ पे भी आपको सिग्नल मिला है तो यहाँ पे भी आपका प्रॉफिट बना है, लेकिन काफ़ी लेट सिग्नल है। और इससे पिछले वाला जो इंडिकेटर था वो शायद इससे काफ़ी ज़्यादा एक्यूरेट था, जैसे कि यहाँ पे आपको सिग्नल मिल जाता तो आप इसे ऐसे भी यूज़ कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पे अगर इन दोनों लाइनों के ऊपर आकर कोई भी एक कैंडल स्ट्रॉन्ग कैंडल क्लोज कर देती है तो वहाँ पे भी आप एंट्री ले सकते हो। क्रॉस का वेट ना करोगे तो भी चलेगा, ठीक है। क्रॉस का वेट करे बिना भी आप एंट्री ले सकते हो, लेकिन मल्टीपल कन्फर्मेशन होनी ही चाहिए। और इसमें भी जब भी इन दोनों लाइनों के नीचे प्राइस चल रही होती है डाउन ट्रेंड होता है। जब भी इस दोनों लाइनों के ऊपर प्राइस चल रही होती है अप ट्रेंड होता है। ठीक है, सिंपल सा ये चीज़ है। चलिए नेक्स्ट इंडिकेटर की बात करते हैं जिसका नाम है moving average exponential, जिसे काफ़ी ज़्यादा लोग यूज़ करते हैं। अब इसे यूज़ करने का रीज़न मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि ये जो moving average exponential होता है वो प्रीवियस जो कैंडल्स होते हैं, जैसे कि यहाँ पे ये वाला कैंडल्स, तो प्रीवियस जो कैंडल होते हैं, प्रीवियस जो डेटा होता है उसे कैलकुलेट करता है। इसीलिए इसका जो इंपॉर्टेंस है वो बाकी मूविंग एवरेज से ज़्यादा ज़्यादा ही होता है। जैसे कि यहाँ पे आपको moving average exponential दिख रहा होगा, एक छोटा सा ब्लू कलर का लाइन आ चुका है और इसका सेटिंग यहाँ पे नाइन का है, तो बहुत सारे लोग इसे नाइन के सेटिंग में भी यूज़ करते हैं। और मेरा अगर आप पूछोगे तो मैं ट्वेंटी का मूविंग एवरेज यूज़ करता हूँ, moving average exponential use करता हूँ। मुझे ट्वेंटी का मूविंग एवरेज काफ़ी ज़्यादा एक्यूरेट लगता है, तो इसे आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। और इसमें भी वही काम है सिंपल, अगर इस लाइन के ऊपर कैंडल्स बन रही होती है, प्राइस चल रहा होता है, अप ट्रेंड होता है, ठीक है। अगर इस लाइन के नीचे प्राइस चल रही होती है, डाउन ट्रेंड होता है। और इसमें भी आपको वही देखना है, जब भी इस ब्लू वाली लाइन के ऊपर आकर कोई कैंडल क्लोज हो जाती है तो यहाँ पे आपको बाय सिग्नल मिलता है। जब भी इस ब्लू वाले लाइन के नीचे आकर कैंडल क्लोज हो जाती है, यहाँ पे आपको सेल सिग्नल मिलता है। और अभी तो मैं आपको सिर्फ इंडिकेटर्स को सिखा रहा हूँ, बाकी बाद में हम इन्हीं इंडिकेटर्स पे ट्रेड लेके आपको दिखाएंगे और ट्रेड में ट्रेड लेने के बाद आपका प्रॉफिट होता है या फिर नहीं, वो भी मैं आपको लाइव दिखाऊंगा इसी चैनल पर। तो अगर आप इस चैनल को subscribe करोगे तो सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो आप चाहो तो subscribe कर सकते हो। तो ये था moving average exponential, यूज़ करो, पैसा बनता है तो इस चैनल को subscribe ज़रूर से करना।